एक नदी जिसे वेदों में सबसे महान कहा गया जिस नदी के किनारे लड़ा गया महाभारत का युद्ध आज उस नदी का नाम और निशान नहीं है बस दिखते हैं तो सिर्फ उसके स्केलेटन्स लेकिन कुछ कहते हैं ये आज भी गुब तरीके से बहती है आखिर कैसे सूखी सरस्वती नदी कैसे मिटा वजूद भारत के इतिहास की सबसे महान नदी का भारत वेदो में भारत को सब्त सिंदू कहा जाता है जिसका मतलब है लैंड ओफ सेवन रिवर्ड्स लेकिन एक नदी जिसका जिक्र वेदिक टेक्स में तो है पर आज वो एक्जिस्ट नहीं करती वो है सरस्वती आखिर कहां गई है महान नदी कुछ कहते हैं यह आज भी बहती अंडर गुप तरीके से क्या है सरस्वती का सच यह सवाल आज भी कई एक्सपर्ट्स जियोलाजिस और स्कॉलर्स को परिशान करते हैं लेकिन आपको परिशान होने की जरूरत नहीं है कि डोंट फियर वेन एंपी जियर हाँ हाँ लेट्स बिगिन सरस्वती की खोच ओनली ओन हिस्ट्री हंटर प्रयाग राज उत्तर प्रदेश जहां हर बारा साल में दुनिया की सबसे बड़ी गैदरिंग होती है महा कुम्ब मेला प्रयाग मतलब दो नदियों का मिलत यानी संगव और प्रयाग राज में है गंगा और यमुना का संगव इस वक मैं हूँ गंगा किनार और कहते हैं प्रयाग राज में इस गंगा यमना के संगम एक तीसरी नदी भी मिलती, एक अध्रिश्य नदी, एक ऐसी नदी जो अंडर ग्राउंड बहते हुए उस संगम में मिलती, कॉनसी नदी रही? ala. the Ganga Stotra and Saraswati Stotra by the famous renowned philosopher Shankaracharya quotes the term Prayagaj, that means there was a confluence of rivers which is a very holy place. The Saraswati as the riviered rivers, sacred rivers is so much in our religious and cultural psyche, that people started naming various rivers as Saraswati in different parts of India. अार अवस्थू नहीं रिधने अविसे स faithfulज से लिधने ही नवसियनों कि रिधने सम parade रग्राज जो हुज नहीं रिधने रिधने की पेमाड़ रिया है रिधनी और कि रेखिए Saraswati is a river that was coming down from Himalaya and flowing slightly westward following a near parallel to Inda's channel and was then flowing to the northern fringes of Fran and debouching into the extended Kodi Creek Himalaya से निकल कर इस्ट में जारी थी फिर वेस्ट में जाती थी यार ये इस्ट वेस्ट के चकर में मेरा नौर्थ सूथ नौजे लेकिन मैंने ये सुना है वेदो और महाभारत में भी Saraswati के बारे में यही कहा गया कहते हैं भगवान परशुराम ने धर्ती से अत्याचारियों का जब नाश किया उसके बाद उन्होंने भी पवित्र सरस्वती नदी में ही स्नान किया था और ऐसा माना जाता है कि महाभारत का युद्ध भी सरस्वती के किनारे ही लड़ा गया था और फिर युद्ध जीत कर जब पांडव स्वर्ग के लिए निकलते हैं तब भी उनका सामना होता है माइटी सरस्वती रिवर से बात करें रिगवेद की तो उसमें भी सरस्वती को तीन अलग-अलग रूप में मेंचन किया गया है जिस नदी के इतिहास में इतने निशान मिलते हैं वो भारत की इस पवित्र धर्ती से ऐसे कैसे गायब हो से इंडस, ब्या, सतलुज, रावी, जेनाब, जेलम जैसी नदिया आज भी मौझूद है तो महांच सरस्वती क्यों नहीं बचपाई? सब पता करेंगा पर पहले समझते हैं, as per scientific research, वेदिक सरस्वती नदी का रूट कैसा था? In 1893, Oldham, who was a geologist from Geological Survey of India, published a paper where he defined for the first time the course of river सरस्वती. And what did he define? He defined precisely the Nara-Hakra-Ghagha river channel, which was the course of the सरस्वती. All the scientific evidence, coupled with the archaeological evidence, suggests सरस्वती was actually flowing west of the third desert, from the Ghaaghar-Hakra through Hakra-Nara and eventually debauching into the Ranafkach. Regarding सरस्वती, when we discuss, these paleo channels of the river are mostly buried across the third desert. And the alluvial plains of Punjab and Haryana. Paleo means past, channel is river channel. So, paleo channels simply means past river channels. We really can't see them from the surface. But, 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 my question is, माना एक बडी नदी का स्केलेटन मिला. I mean, paleo channel मिला. लेकिन क्या ये रूट बाके ही, सरस्वती का ही था? और यबी तो हो सकता है कि कोई और नदी हो? और अगर ये सरस्वती थी, तो ये गायब कहा हो है? All these Harappan civilization settlements, they have grown along the riverbanks. Because these settlements were essentially agrarian societies. So, they needed floodplains for agriculture. What you see today in the present day Haryana, through Rajasthan, into up to the run of Kaaj, they were also grown along the riverbank of the buried channel of the Sarasruti. And these settlements are far more in number than was considered earlier. So, therefore, many archaeologists and Indologists are inclined to tell these civilization as Indas Sarasruti civilization, rather than only Indas Valley civilization. और ये स्थेशाल स्थेशादादी तो वे स्थेशादादी थी, लिए रतर वो झामने संवेबादी प्रकाश्यों प्रकाश्यों कामने स्थेश्ट ने प्रकाश्यों चाही एया है. झाल झाल